हेलो दोस्तों, नमस्कार, स्वागत है हमारे new trick with dd channel में। आज अपन बात करेंगे vision ias test series 15 का। ये दोस्तों फिफ्थ पार्ट है, यानी कि लास्ट पार्ट है, और इसमें भी हम हर क्वेश्चन को पूरी डिटेल के साथ देखेंगे ताकि एक क्वेश्चन से कम से कम पाँच क्वेश्चन आप खुद बना सकें। और दोस्तों बीच बीच में हम टेक्स्ट भी देखेंगे ताकि जो क्वेश्चन आप पढ़ें वो आपको ज़्यादा दिन तक के लिए याद हो जाए और आप वीडियो के बीच में किसी भी तरह से बोर ना हो। और दोस्तों कृपया वीडियो को अंत तक जरूर देखें ताकि जो ट्रिक्स बताए जाएं वो आपको मिल सकें। तो चलिए दोस्तों आज की वीडियो स्टार्ट करते हैं बिना किसी देरी के। क्वेश्चन नंबर इक्यासी है इस वीडियो का पहला क्वेश्चन कि निम्नलिखित में से कौन से कारक उन्नीस सौ बीस के दशक में समाजवादी विचारों के उदय के लिए उत्तरदायी थे। पहला दिया है महान आर्थिक मंदी, दूसरा दिया है सोवियत संघ में बोल्शेविकों का उदय, तीसरा दिया है गांधीवादी नीतियों की सीमित सफलता। नीचे दिए गए कूट का प्रयोग का सही उत्तर चुनिए। ए दिया है केवल एक और दो, बी दिया है केवल दो और तीन, सी दिया है केवल एक और तीन, जबकि डी दिया है एक दो और तीन। तो इन्हें से आपको बताना है कि इसका कौन सा आंसर सही है। तो अब अपन देखें जो उन्नीस सौ बीस के दशक में समाजवादी विचारों का जो उदय हुआ था उसके लिए कौन-कौन से कारण उत्तरदायी थे। तो इसमें जो पहला दिया है कि महान आर्थिक मंदी इसका प्रमुख उत्तरदायी कारण था, तो यह बिल्कुल सही हो जाएगा क्योंकि सन उन्नीस सौ उनतीस में संयुक्त राज्य अमेरिका में एक व्यापक आर्थिक गिरावट या अपन बोले तो मंदी का दौर प्रारंभ हुआ था और जो धीरे-धीरे पूरे विश्व में फैल गया था और फिर इसके परिणाम स्वरूप बड़े पैमाने पर आर्थिक संकट यानी कि आर्थिक मंदी आई, जिसके कारण से बेरोजगारी उत्पन्न हो गई और इसके साथ साथ जो युवा हैं, श्रमिक और किसान हैं, उनको भी आर्थिक मंदी का सामना करना पड़ा था। और इसमें जो दूसरा दिया है कि सोवियत संघ में बोल्शेविकों का उदय हुआ था, इसके कारण भी समाजवादी विचारों का उदय हुआ था, तो ये वाला भी बिल्कुल सही हो जाएगा क्योंकि सन उन्नीस सौ सत्रह में लेनिन के नेतृत्व में जो बोल्शेविक का उदय हुआ था, यानी कि जो कम्युनिस्ट पार्टी का उदय हुआ था रूस में, तो इसका बहुत बड़ा इस पर प्रभाव पड़ा था और इसी कारण फिर प्रथम समाजवादी जो राज्य था उसका भी गठन हुआ था। इसलिए जो दूसरा वाला है ये वाला बिल्कुल सही हो जाएगा। और इसमें जो तीसरा दिया है कि गांधीवादी नीतियों की सीमित सफलता, तो ये वाला भी बिल्कुल सही हो जाएगा क्योंकि उस समय अनेक युवा जिन्होंने असहयोग आंदोलन में अपनी सक्रिय भागीदारी निभाई थी वो इस सीमित सफलता से प्रसन्न नहीं थे और इसीलिए फिर जो समाजवादी विचार हुआ था यानी कि जो उग्रवादी आंदोलन हुआ था उसका फिर उदय हुआ था। इसलिए इसका सही आंसर हो जाएगा आंसर नंबर इसका डी हो जाएगा कि एक दो और तीन इसका सही आंसर है। और अब अपन चलते हैं question number next, question number बयासी है कि निम्नलिखित में से कौन सा या से भारत छोड़ो आंदोलन से संबद्ध था या थे? पहला दिया है समानांतर सरकारों का गठन, दूसरा दिया है कर्नाटक पद्धति, तीसरा दिया है आजाद दस्ता नामक गुरिल्ला दस्ते का गठन। नीचे दिए गए कूट का प्रयोग कर सही उत्तर चुनिए। ए दिया है केवल एक और तीन, बी दिया है केवल एक और दो, सी दिया है केवल दो, जबकि डी दिया है एक, दो और तीन। तो इन्हें से आपको बताना है कि इसका कौन सा आंसर सही है। तो अब अपन देखें जो भारत छोड़ो आंदोलन है इसके संबंध में अपन को बताना है। तो इसमें जो पहला दिया है कि समानांतर सरकारों का गठन हुआ था, तो यह वाला तो बिल्कुल सही हो जाएगा, क्योंकि जब पूरे देश में भारत छोड़ो आंदोलन यानी कि अगस्त आंदोलन चल रहा था तो उस समय देश के विभिन्न स्थानों पर समानांतर सरकारों का गठन किया गया था। और जब बलिया में अगस्त प्रस्ताव रखा गया था तो उस समय वहां का जो नेतृत्व किया था वो चित्तू पांडे जी ने किया था और इन्हीं के नेतृत्व में जो कांग्रेस के नेता थे उनको रिहा कर दिया गया था। इसलिए जो पहला वाला है कि समानांतर सरकारों का गठन किया था तो यह वाला तो बिल्कुल सही हो जाएगा। और इसमें जो दूसरा दिया है कि कर्नाटक पद्धति, तो ये वाला भी बिल्कुल सही हो जाएगा, क्योंकि जब पूरे देश में भारत छोड़ो आंदोलन चल रहा था तो इस गतिविधियों में न केवल शिक्षित युवाओं ने भाग लिया बल्कि इसमें समान किसान जो समूह था वो भी रात्रि में शामिल रहा और उन्हीं को अपन कहते हैं कर्नाटक पद्धति। इसलिए जो दूसरा वाला है ये वाला भी बिल्कुल सही हो जाएगा। और इसमें जो तीसरा दिया है कि आजाद दस्ता नामक गुरिल्ला दस्ते का गठन किया गया था, तो ये वाला भी बिल्कुल सही हो जाएगा, क्योंकि जो आजाद दस्ता था ये बिहार में गठित किया गया था और इसको सन 1943 में गठित किया गया था। और इसका मुख्य उद्देश्य था कि जो गोला बारूद डिपो हो गए, कोषागार हो गए और अन्य सरकारी कार्यालय जो हैं वहाँ पर छापामारी का कार्य करना था। इसलिए इसके जो तीनों पॉइंट है ये वाले बिल्कुल सही हो जाएंगे, यानी कि इसका सही आंसर हो जाएगा आंसर नंबर इसका डी हो जाएगा कि एक, दो और तीन इसका सही आंसर है। और अब अपन चलते हैं क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट। क्वेश्चन नंबर तिरासी है कि हाल ही में 2020 में चिकित्सा का नोबेल पुरस्कार हेपेटाइटिस सी विषाणु की खोज के लिए दिया गया। इस संदर्भ में हेपेटाइटिस सी से संबंधित निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहला दिया है कि यह केवल संदूषित भोजन और जल से संचारित होता है, और इसमें जो दूसरा दिया है कि इसे वयस्कों में टीके के माध्यम से समयबद्ध प्रतिरक्षीकरण से रोका जा सकता है। उपर्युक्त कथनों में से कौन सा या से सही नहीं है या है? ए दिया है केवल एक, बी दिया है केवल दो, सी दिया है एक और दो दोनों, जबकि डी दिया है ना तो एक और ना ही दो। तो इनमें से आपको बताना है कि इसका कौन सा आंसर सही नहीं है। तो अब अपन देखें जो हेपेटाइटिस सी है इसके बारे में अपन को बताना है। तो इसमें जो पहला दिया है कि यह केवल संदूषित भोजन और जल से संचारित होता है, तो यह वाला बिल्कुल गलत हो जाएगा, क्योंकि यह केवल भोजन और जल से संचरित नहीं होता है, जबकि यह जो अपन सिरिंज लगवाते हैं यदि वो प्रदूषित होती है तो उसके कारण होता है। यानी कि जो पहला वाला है यह वाला बिल्कुल गलत हो जाएगा। और इसमें जो दूसरा दिया है कि इसे वयस्कों में टीके के माध्यम से समयबद्ध प्रतिरक्षीकरण से रोका जा सकता है, तो यह वाला बिल्कुल गलत हो जाएगा, क्योंकि जो हेपेटाइटिस सी विषाणु है इसके लिए किसी प्रकार से जो टीका है उसका अभी तक आविष्कार नहीं किया गया है। और जबकि हेपेटाइटिस ए और बी जो है उसके लिए जो टीका है वो बनाया गया है, इसलिए इसका सही आंसर हो जाएगा आंसर नंबर इसका सी हो जाएगा, क्योंकि अपन को इसमें बताना था कि कौन सा सही नहीं है, तो इनमें से दोनों सही नहीं है। और अब अपन चलते हैं question number next, question number चौरासी है कि निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहला दिया है भारत द्वारा स्वतंत्रता प्राप्ति के समय ब्रिटेन में कंजर्वेटिव पार्टी सत्तारूढ़ थी। दूसरा दिया है कि फरवरी उन्नीस सौ सैंतालीस में ब्रिटिश प्रधानमंत्री एटली ने घोषणा की कि ब्रिटेन द्वारा अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस तक भारतीयों को सत्ता हस्तांतरित कर दी जाएगी। और इसमें जो तीसरा दिया है कि मोहम्मद अली जिन्ना ने एटली के वक्तव्य के बाद पाकिस्तान के लिए प्रत्यक्ष कार्रवाई दिवस की घोषणा की। प्रयुक्त कथनों में से कौन से सही नहीं है? ए दिया है केवल एक और दो, बी दिया है केवल दो और तीन, सी दिया है केवल एक और तीन, जबकि डी दिया है एक दो और तीन। तो इन्हें से आपको बताना है कि इसका कौन सा आंसर सही नहीं है। तो अब अपन देखें इसमें जो पहला दिया है कि भारत द्वारा स्वतंत्रता प्राप्ति के समय ब्रिटेन में कंजर्वेटिव पार्टी सत्तारूढ़ थी, तो यह वाला बिल्कुल गलत हो जाएगा, क्योंकि जो स्वतंत्रता प्राप्ति थी वो 20 फरवरी उन्नीस सौ सैंतालीस को जो ब्रिटेन के प्रधानमंत्री यानी कि उस समय जो क्लीमेंट एटली थे उन्होंने घोषणा की थी स्वतंत्रता की, जबकि ब्रिटेन में जो कंजर्वेटिव पार्टी थी वो सत्तारूढ़ में सन 1945 तक बनी थी। इसलिए जो पहला वाला है तो यह वाला बिल्कुल गलत हो जाएगा। जो दूसरा दिया है कि फरवरी उन्नीस सौ सैंतालीस में ब्रिटिश प्रधानमंत्री एटली ने घोषणा की कि ब्रिटेन द्वारा अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस तक भारतीयों को सत्ता हस्तांतरित कर दी जाएगी, तो यह वाला बिल्कुल गलत हो जाएगा, क्योंकि भारतीयों को सत्ता हस्तांतरित करने की जो घोषणा हुई थी वो 30 जून 1948 को अंतिम तिथि थी कि इस डेट को भारतीयों को सत्ता हस्तांतरित कर दी जाएगी। इसलिए जो दूसरा वाला है कि अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस तक भारतीयों को सत्ता हस्तांतरित कर दी जाएगी, तो यह वाला बिल्कुल गलत हो जाएगा। और इसमें जो तीसरा दिया है कि मोहम्मद अली जिन्ना ने एटली के वक्तव्य के बाद पाकिस्तान के लिए प्रत्यक्ष कार्यवाही दिवस की घोषणा की, तो यह वाला बिल्कुल गलत हो जाएगा, क्योंकि मोहम्मद अली जिन्ना ने जो ब्रिटिश के प्रधानमंत्री एटली थे उनके कहने के बाद ना करके इन्होंने सन 1946 में यह घोषणा कर दी थी कि प्रत्यक्ष कार्यवाही दिवस मनाया जाएगा, वो भी 16 अगस्त को। यानी कि इसका सही आंसर हो जाएगा, आंसर नंबर इसका डी हो जाएगा कि एक, दो और तीन इसका सही आंसर है, क्योंकि इसके जो तीनों कथन हैं ये गलत हैं और अपन को बताना था कि कौन से सही नहीं है, तो इसके तीनों सही नहीं है। और अब अपन चलते हैं क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट है, क्वेश्चन नंबर पचासी है कि भारत में क्रांतिकारी गतिविधियों के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहला दिया है कि भगत सिंह और बटुकेश्वर दत्त ने पब्लिक सेफ्टी बिल और ट्रेड डिस्प्यूट्स बिल के विरोध में केंद्रीय विधान सभा में बम फेंका। दूसरा दिया है कि सूर्य सेन ने हिंदुस्तान रिपब्लिकन एसोसिएशन चटगांव शाखा के नेतृत्व में सशस्त्र विद्रोह का संचालन किया। और तीसरा दिया है कि प्रफुल्ल चाकी ने 1924 में कलकत्ता के पुलिस कमिश्नर चार्ल्स टेगार्ट की हत्या का प्रयास किया। उपरोक्त कथनों में से कौन सा ऐसे सही है या है? ए दिया है केवल एक, बी दिया है केवल एक और तीन, सी दिया है केवल दो, जबकि डी दिया है एक, दो और तीन। तो इन्हें से आपको बताना है कि इसका कौन सा आंसर सही है। तो अब अपन देखें कि जो भारत में क्रांतिकारी गतिविधियां हुई थी तो उनके संदर्भ में अपन को बताना है। तो इसमें जो पहला दिया है कि भगत सिंह और बटुकेश्वर दत्त ने पब्लिक सेफ्टी बिल और ट्रेड डिस्प्यूट्स बिल के विरोध में केंद्रीय विधानसभा में बम फेंका था, तो यह वाला बिल्कुल सही हो जाएगा, क्योंकि इनका उद्देश्य था कि यदि हम गिरफ्तार हो जाएंगे तो फिर हम सुनवाई के न्यायालय का उपयोग करके जो एक प्रचार का मंच है उसका हम उपयोग कर पाएंगे। और फिर इसी कारण इन्होंने 8 अप्रैल उन्नीस सौ उनतीस को सामान्य रूप से बम फेंका था। इसलिए इसका जो पहला कथन है तो यह वाला बिल्कुल सही हो जाएगा। और इसमें जो दूसरा दिया है कि सूर्य सेन ने हिंदुस्तान रिपब्लिक एसोसिएशन चटगांव शाखा के नेतृत्व में सशस्त्र विद्रोह का संचालन किया था, तो यह वाला बिल्कुल गलत हो जाएगा, क्योंकि उसमें सूर्य सेन ने इसका नेतृत्व नहीं किया था। और इसमें जो तीसरा दिया है कि प्रफुल्ल चाकी ने 1924 में कलकत्ता के पुलिस कमिश्नर चार्ल्स टेगार्ट की हत्या का प्रयास किया था, तो यह वाला बिल्कुल गलत हो जाएगा, क्योंकि सन 1924 में प्रफुल्ल चाकी ने हत्या का प्रयास नहीं किया था, जबकि जो गोपीनाथ साहा है उनके द्वारा जो हत्या है उसका प्रयास किया गया था। इसलिए इसका सही आंसर हो जाएगा, आंसर नंबर इसका ए हो जाएगा कि केवल एक सही है। और अब अपन चलते हैं क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट, क्वेश्चन नंबर छियासी है कि खिलाफत असहयोग आंदोलन से पूर्व निम्नलिखित में से कौन सा भारतीयों में असंतोष बढ़ने का कारण नहीं था। ए दिया है प्रथम विश्व युद्ध के कारण वर्ष 1919 के पश्चात आर्थिक स्थिति का बिगड़ना, बी दिया है रोलेट एक्ट और पंजाब में मार्शल लॉ लागू करना, और सी दिया है कि वर्ष 1916 के लखनऊ समझौते के पश्चात कांग्रेस और मुस्लिम लीग के मध्य बढ़ता मतभेद, और डी दिया है कि प्रभावी स्वशासन प्रदान करने में मोंटेगू चेम्सफोर्ड सुधारों की विफलता। तो इन्हें से आपको बताना है कि इसका जो असंतोष बढ़ रहा था उसका कौन सा कारण नहीं है। तो, तो अब अपन देखें इसमें जो ए नंबर दिया है कि प्रथम विश्व युद्ध के कारण वर्ष 1919 के पश्चात आर्थिक स्थिति का बिगड़ना, तो ये तो असंतोष का कारण था, तो ये वाला तो बिल्कुल सही रहेगा। यानी कि इसमें बताना है कि कौन सा सही नहीं है, तो अपन को देखना है कि इनमें से कौन सा गलत है। और इसमें जो बी नंबर दिया है कि रोलेट एक्ट और पंजाब में मार्शल लॉ लागू करना जिससे असंतोष बढ़ गया था, तो ये वाला भी बिल्कुल सही हो जाएगा। और इसमें जो सी नंबर दिया है कि वर्ष 1916 के लखनऊ समझौते के पश्चात कांग्रेस और मुस्लिम लीग के मध्य बढ़ता मतभेद, तो यह वाला बिल्कुल गलत हो जाएगा क्योंकि यह किसी प्रकार से भारतीयों में असंतोष का कारण नहीं था। जबकि इसमें जो डी दिया है कि भारतीय स्वशासन प्रदान करने में मोंटेगू चेम्सफोर्ड सुधारों की विफलता, तो यह वाला भी बिल्कुल सही हो जाएगा। यानी कि इसका सही आंसर हो जाएगा आंसर नंबर इसका सी हो जाएगा, क्योंकि अपन को बताना था कि कौन सा सही नहीं है। और अब अपन चलते हैं क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट। क्वेश्चन नंबर सतासी है कि महामारी संबंधी तैयारी में नवाचारों हेतु गठबंधन नामक वैश्विक पहल के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहला दिया है इसका उद्देश्य उभरते संक्रामक रोगों के विरुद्ध टीके विकसित करने के लिए स्वतंत्र अनुशासन परियोजनाओं का वित्त पोषण करना। दूसरा दिया है कि यह विश्व स्वास्थ्य संगठन के प्राथमिकता वाले रोगों के ब्लूप्रिंट पर केंद्रित है। उपरोक्त कथनों में से कौन सा ऐसे सही है या है? ए दिया है केवल एक, बी दिया है केवल दो, सी दिया है एक और दो दोनों, जबकि डी दिया है ना तो एक और ना ही दो। तो अब अपन देखें जो महामारी संबंधी तैयारियां हैं उसमें जो नवाचार गठबंधन है उसके संबंध में अपन को बताना है। तो अपन देखें इसमें जो पहला दिया है कि इसका उद्देश्य उभरते संक्रामक रोगों के विरुद्ध टीके विकसित करने के लिए स्वतंत्र अनुसंधान परियोजनाओं का वित्त पोषण करना, तो यह वाला बिल्कुल सही हो जाएगा। और जो स्वतंत्र अनुसंधान परियोजना है उससे तो वित्त पोषण करना ही, और साथ साथ जो सार्वजनिक संस्थान है या निजी और परोपकारी जो संस्थान है उससे भी वित्त पोषण कर सकते हैं। इसलिए जो पहला वाला है तो यह वाला बिल्कुल सही हो जाएगा। और इसमें जो दूसरा दिया है कि यह विश्व स्वास्थ्य संगठन की प्राथमिकता वाले रोगों के ब्लूप्रिंट पर केंद्रित है, तो ये वाला भी बिल्कुल सही हो जाएगा। और इसमें जो प्राथमिक रोग है उसका मतलब है जो संक्रमण फैलता है पूरे विश्व में, मतलब कि जैसे कि अभी हाल ही में कोरोना वायरस चल रहा है, यानी कि इसका सही आंसर हो जाएगा, आंसर हम इसका सी हो जाएगा कि एक और दो दोनों सही है। और अब अपन चलते हैं question number next, question number अठासी है कि एंटी यूनियन बोर्ड आंदोलन के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। इसमें पहला दिया है कि यह मिदनापुर जिले में वीरेंद्रनाथ शाह समल द्वारा आरंभ किया गया था। दूसरा दिया है कि यह असहयोग आंदोलन की एक प्रशाखा थी। और तीसरा दिया है कि इसका उद्देश्य श्रमिकों द्वारा श्रमिक संघों का नियंत्रण प्राप्त करना था। उपरोक्त कथनों में से कौन सा ऐसे सही है या है? ए दिया है केवल एक, बी दिया है केवल दो और तीन, सी दिया है केवल एक और तीन, जबकि डी दिया है एक, दो और तीन। तो इन्हें से आपको बताना है कि इसका कौन सा आंसर सही है। तो अब अपन देखें जो एंटी यूनियन बोर्ड आंदोलन है इसके संदर्भ में अपन को बताना है। तो अपन देखें इसमें जो पहला दिया है कि यह मिदनापुर जिले में वीरेंद्रनाथ शाह समल द्वारा आरंभ किया गया था, तो यह वाला बिल्कुल सही हो जाएगा। और इसको सन 1913 में जो गांव के लिए कार्य हो रहे थे उसकी समीक्षा के लिए जो वीरेंद्रनाथ शाह समल है उनके द्वारा आरंभ किया गया था। और इसमें जो दूसरा दिया है कि यह असहयोग आंदोलन की एक प्रशाखा थी, तो यह वाला बिल्कुल गलत हो जाएगा, क्योंकि ये जो एंटी यूनियन बोर्ड आंदोलन है ये किसी प्रकार से असहयोग आंदोलन से संबंध नहीं रखता था, इसलिए जो दूसरा वाला है यह वाला बिल्कुल गलत हो जाएगा। और इसमें जो तीसरा दिया है कि इसका उद्देश्य श्रमिकों द्वारा श्रमिक के संघों का नियंत्रण प्राप्त करना था, तो ये वाला भी बिल्कुल गलत हो जाएगा, क्योंकि इसका उद्देश्य था कि जो दीवानी और आपराधिक मुकदमे हैं उनको सुनना, ना कि श्रम से संबंधित मुद्दे को, इसलिए जो इसमें तीसरा वाला है तो यह वाला बिल्कुल गलत हो जाएगा, यानी कि इसका सही आंसर हो जाएगा आंसर नंबर इसका ए हो जाएगा कि केवल एक सही है। और अब अपन चलते हैं question number next, question number नवासी है कि हाल ही में प्रवर्तित Ambedkar social innovation and incubation mission यानी कि A S I I M के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहला दिया है इसका उद्देश्य उच्च शिक्षण संस्थानों में अध्ययनरत अनुसूचित जाति के छात्रों में नवाचार और उद्यम को बढ़ावा देना है। दूसरा दिया है कि यह सामाजिक न्याय और आधिकारिक मंत्रालय द्वारा आरंभ किया गया है। उपरोक्त कथनों में से कौन सा ऐसे सही है या है? ए दिया है केवल एक, बी दिया है केवल दो, सी दिया है एक और दो दोनों, जबकि डी दिया है ना तो एक और ना ही दो। तो इन्हें से आपको बताना है कि इसका कौन सा आंसर सही है। तो अब अपन देखें जो अभी हाल ही में Ambedkar social innovation and incubation mission यानी कि A S आईआईएम आरंभ किया है, तो इसके संदर्भ में अपन को बताना है। तो इसमें जो पहला दिया है कि इसका उद्देश्य उच्च शिक्षा संस्थानों में अध्ययनरत अनुसूचित जाति के छात्रों में नवाचार और उद्यम को बढ़ावा देना है, तो ये वाला बिल्कुल सही हो जाएगा। और इसमें जो दूसरा दिया है कि यह सामाजिक न्याय और आधिकारिक मंत्रालय द्वारा आरंभ किया गया है, तो ये वाला भी बिल्कुल सही हो जाएगा, क्योंकि इसमें शब्द आ रहा है अनुसूचित जाति, और दोस्तों जो जाति होती है तो वो समाज में ही होती है, यानी कि इसका सही आंसर हो जाएगा, आंसर नंबर इसका सी हो जाएगा कि एक और दो दोनों सही है। और अब अपन चलते हैं question number next. Question number नब्बे है कि भारत के स्वतंत्रता संग्राम के विभाजन के चरण के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहला दिया है वर्ष उन्नीस सौ सैंतालीस की माउंटबेटन योजना में ब्रिटिश भारत को दो अधिराज्यों यानी कि भारत और पाकिस्तान में विभाजित करने का प्रावधान किया गया था। दूसरा दिया कि इस योजना में सीमाओं के सीमांकन के लिए सीमा आयोग की स्थापना का प्रावधान किया गया था। और इसमें जो तीसरा दिया है कि देश के विभाजन के समय जवाहरलाल नेहरू कांग्रेस अध्यक्ष थे। उपरोक्त कथनों में से कौन सा या से सही है यह है? ए दिया है केवल एक, बी दिया है केवल दो और तीन, सी दिया है केवल एक और दो, जबकि डी दिया है एक दो और तीन। तो इनमें से आपको बताना है कि इसका कौन सा आंसर सही है। तो अब अपन देखें जो भारत का स्वतंत्रता संग्राम है उसके विभाजन के जो चरण थे उसके संदर्भ में अपन को बताना है। तो इसमें जो पहला दिया है कि वर्ष उन्नीस सौ सैंतालीस की माउंटबेटन योजना में ब्रिटिश भारत को दो अधिराज्यों यानी कि भारत और पाकिस्तान में विभाजित करने का प्रावधान किया गया था, तो यह वाला तो बिल्कुल सही हो जाएगा। और इसमें जो दूसरा दिया है कि इस योजना में सीमाओं के सीमांकन के लिए सीमा आयोग की स्थापना का प्रावधान किया गया था, तो यह वाला बिल्कुल सही हो जाएगा, क्योंकि जब अपन ब्रिटिश भारत को दो राज्यों में बांटेंगे तो उसकी जो सीमा है उसका भी सीमांकन करना पड़ेगा। और जो सीमा आयोग है इसकी जो अध्यक्षता की थी वो सर सिरिल रेडक्लिफ ने की थी, इसलिए भारत और पाकिस्तान की जो सीमा है उसका नाम भी इन्हीं की अध्यक्षता के नाम पर रखा गया है, यानी कि रेडक्लिफ। और इनका जो पूरा नाम था वो था सर सिरिल रेडक्लिफ, इसलिए इन्हीं के नाम पर इस सीमा का नाम भी रखा गया है। और इसमें जो तीसरा दिया है कि देश के विभाजन के समय जवाहरलाल नेहरू कांग्रेस अध्यक्ष थे, तो यह वाला बिल्कुल गलत हो जाएगा, क्योंकि देश के विभाजन के समय जेबी कृपलानी जो थे वो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अध्यक्ष थे, ना कि जवाहरलाल नेहरू। इसलिए जो तीसरा वाला है ये वाला बिल्कुल गलत हो जाएगा, यानी कि इसका सही आंसर हो जाएगा आंसर नंबर इसका सी हो जाएगा कि एक और दो दोनों सही है। और अब अपन चलते हैं question number next. Question number इक्यानवे है कि स्वतंत्रता संग्राम के संदर्भ में वर्ष 1944 का राजगोपालाचारी फॉर्मूला बनाया गया था। ए दिया है अस्थायी सरकार का गठन करने में कांग्रेस के साथ मुस्लिम लीग का सहयोग प्राप्त करने के लिए, बी दिया है औद्योगिक विकास के लिए एक व्यापक योजना तैयार करने के लिए, सी दिया है आधारभूत शिक्षा के लिए विस्तृत राष्ट्रीय योजना को सूत्रबद्ध करने के लिए, और डी दिया है कि दलित वर्गों के विकास के लिए एक व्यापक योजना विकसित करने के लिए। तो इन्हें से आपको बताना है कि इसका कौन सा आंसर सही है। तो अब अपन देखें जो वर्ष 1944 में राजगोपालाचारी फॉर्मूला लाया गया था, तो इसके संदर्भ में अपन को बताना है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा, आंसर नंबर इसका ये हो जाएगा कि अस्थायी सरकार का गठन करने में कांग्रेस के साथ मुस्लिम लीग का सहयोग प्राप्त करने के लिए जो राजगोपालाचारी है वो फॉर्मूला लाया गया था, इसलिए इसका सही आंसर हो जाएगा आंसर नंबर ए हो जाएगा। और अब अपन चलते हैं question number next. Question number बानवे है कि सविनय अवज्ञा आंदोलन आरंभ करने से पहले निम्नलिखित में से कौन से गांधी जी की ग्यारह सूत्री मांगों का भाग थे? पहला दिया है पृथक निर्वाचक मंडल का उन्मूलन, दूसरा दिया है कि आत्मरक्षा के लिए नागरिकों को शस्त्र लाइसेंस प्रदान करना, तीसरा दिया है कि भू राजस्व का उन्मूलन, और चौथा दिया है कि सभी राजनीतिक कैदियों की रिहाई। तो नीचे दिए गए कोड का प्रयोग का सही उत्तर चुनिए। ए दिया है केवल तीन और चार, बी दिया है केवल दो और चार, सी दिया है केवल एक, जबकि डी दिया है एक दो तीन और चार। तो इन्हें से आपको बताना है कि इसका कौन सा आंसर सही है। तो अब अपन देखें जो गांधी जी ने ग्यारह सूत्री मांगे रखी थी सविनय अवज्ञा आंदोलन प्रारंभ करने से पहले, तो ये कौन कौन सी मांगे थी, और ये मांगे इन्होंने इकतीस जनवरी उन्नीस सौ तीस में रखी थी। और अपन देखें इसमें जो पहला दिया है कि पृथक निर्वाचक मंडल का उन्मूलन, तो यह वाला बिल्कुल गलत हो जाएगा, क्योंकि जो ग्यारह सूत्री मांगे थी उसमें उन्होंने व्यापारी हो गए, महिला, किसान हो गए, सभी वर्गों की मांगों को सम्मिलित किया था, ना कि उनको तोड़ने का काम किया था। इसलिए जो पहला वाला है कि पृथक निर्वाचक मंडल का उन्मूलन करना, तो यह वाला बिल्कुल गलत हो जाएगा। और इसमें जो दूसरा दिया है कि आत्मरक्षा के लिए नागरिकों को शस्त्र लाइसेंस प्रदान करना, तो यह वाला तो बिल्कुल सही हो जाएगा, क्योंकि यह अधिकार जो था ये नागरिकों के लिए था, इसलिए जो दूसरा वाला है यह वाला बिल्कुल सही हो जाएगा। और इसमें जो तीसरा दिया है कि भू राजस्व का उन्मूलन, तो यह वाला बिल्कुल गलत हो जाएगा, क्योंकि उन्होंने भू राजस्व में पचास प्रतिशत की कमी करने के लिए कहा था, ना कि भू राजस्व का उन्मूलन करने के लिए। इसलिए जो तीसरा वाला है ये वाला बिल्कुल गलत हो जाएगा। और इसमें जो चौथा दिया है कि सभी राजनीतिक कैदियों की रिहाई, तो ये वाला बिल्कुल सही हो जाएगा, यानी कि इसका सही आंसर हो जाएगा आंसर नंबर इसका बी हो जाएगा कि केवल दो और चार इसका सही आंसर है। और अब अपन चलते हैं question number next. Question number तिरानवे है कि सुभाष चंद्र बोस ने आज़ाद हिंद रेडियो नामक एक प्रचार रेडियो सेवा आरंभ की थी। ए दिया है सिंगापुर में, बी दिया है जर्मनी में, सी दिया है बर्मा में और डी दिया है जापान में। तो इनमें से आपको बताना है कि इसका कौन सा आंसर सही है। तो अब अपन देखें जो सुभाष चंद्र बोस ने आज़ाद हिंद रेडियो नामक एक प्रचार रेडियो जो सेवा प्रारंभ की थी तो वो कहाँ पे की थी? तो इसका सही आंसर हो जाएगा, आंसर नंबर इसका बी हो जाएगा कि जर्मनी में, क्योंकि इन्होंने जो आज़ाद हिंद रेडियो की स्थापना की थी वो 7 जनवरी 1942 में की थी और इसका उद्देश्य था कि विदेश में रहने वाले भारतीयों और साथ ही जो अभी भी उपमहाद्वीप में रह रहे थे उनके साथ एकजुटता स्थापित करना। इसलिए इसका सही आंसर हो जाएगा आंसर नंबर बी हो जाएगा। और अब अपन चलते हैं question number next. Question number चौरानवे है कि खेड़ा सत्याग्रह के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहला दिया है राजस्व संहिता के अनुसार यदि उत्पादन सामान्य उत्पादन के छठे भाग से कम होता था तो किसान छूट के अधिकारी होते थे। दूसरा दिया है कि गांधी ने किसानों का संकल्प मजबूत बनाने के लिए आमरण अनशन किया। तीसरा दिया है कि इस आंदोलन में जहां गांधी जी आध्यात्मिक प्रमुख थे वहीं सरदार वल्लभ भाई पटेल राजनीति के प्रमुख थे। उपरोक्त कथनों में से कौन सा या से सही है या है? ए दिया है केवल एक और तीन, बी दिया है केवल दो और तीन, सी दिया है केवल तीन, जबकि डी दिया है एक दो और तीन। तो इन्हें से आपको बताना है कि इसका कौन सा आंसर सही है। तो अब अपन देखें कि जो खेड़ा सत्याग्रह हुआ था इसके संदर्भ में अपन को बताना है। तो इसमें जो पहला दिया है कि राजस्व संहिता के अनुसार यदि उत्पादन समान उत्पादन के छठे भाग से कम होता था तो किसान छूट के अधिकारी होते थे। तो यह बिल्कुल गलत हो जाएगा, क्योंकि जब सन 1918 में गुजरात के खेड़ा जिला में सूखा पड़ा था तो उस कारण फिर राजस्व संहिता के अनुसार यदि जो उपज होती थी वो समान उत्पादन के यदि चौथे भाग से कम होती थी तो किसान छूट के अधिकारी होते थे, ना कि छठे भाग से। यानी कि जो गांधी जी ने 25% छूट की मांग की थी तो यही वाला बिल्कुल सही था, यानी कि एक बटे चौथा भाग था। और इसमें जो दूसरा दिया है कि गांधी जी ने किसानों का संकल्प मजबूत बनाने के लिए आमरण अनशन किया था, तो यह वाला बिल्कुल गलत हो जाएगा, क्योंकि इन्होंने किसानों का संकल्प मजबूत बनाने के लिए आमरण अनशन नहीं किया था, जबकि इन्होंने अहमदाबाद जो मिल है वहाँ पे जब हड़ताल हुई थी तो वहाँ के जो श्रमिक थे उनका संकल्प मजबूत बनाने के लिए अनशन किया था, ना कि किसानों का संकल्प मजबूत बनाने के लिए अनशन किया था। इसलिए जो दूसरा वाला है तो ये वाला भी बिल्कुल गलत हो जाएगा। और इसमें जो तीसरा दिया है कि इस आंदोलन में जहां गांधी जी आध्यात्मिक प्रमुख थे, वहीं सरदार वल्लभ भाई पटेल राजनीतिक प्रमुख थे। तो यह वाला बिल्कुल सही हो जाएगा, यानी कि इसका सही आंसर हो जाएगा आंसर नंबर इसका सी हो जाएगा कि केवल तीन सही है। और अब अपन चलते हैं क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट है। क्वेश्चन नंबर पंचानवे है कि निम्नलिखित क्रांतिकारी गतिविधियों को सही कालानुक्रम में व्यवस्थित कीजिए। पहला दिया है चटगांव शस्त्रागार छापा, दूसरा दिया है सैंडर्स की हत्या और तीसरा दिया है कि केंद्रीय विधान सभा में बम फेंकना। नीचे दिए गए कोड का प्रयोग का सही उत्तर चुनिए। ए दिया है एक तीन दो, बी दिया है दो तीन एक, सी दिया है एक दो तीन और डी दिया है दो एक तीन। तो इन्हें से आपको बताना है कि इसका कौन सा आंसर सही है। तो अब अपन देखें कि कौन-कौन सी क्रांतिकारी गतिविधियां कब घटित हुई थी। तो सबसे पहले सैंडर्स की हत्या हुई थी, ये सन 1928 में घटित हुई थी, जब लाहौर में सामान्य आयोग का विरोध का प्रदर्शन किया जा रहा था। उस समय जो लाला लाजपत राय हैं उनकी मृत्यु हो गई थी लाठीचार्ज के कारण, और फिर भगत सिंह, चंद्रशेखर आजाद और राजगुरु ने मिलकर एक पुलिस वाले यानी सैंडर्स की हत्या कर दी थी। इसलिए सबसे पहले आ जाएगा दो नंबर का, यानी कि सैंडर्स की हत्या हुई थी। और फिर सैंडर्स की हत्या के बाद केंद्रीय विधानसभा में बम फेंका गया था। ये 8 अप्रैल सन उन्नीस सौ उनतीस में घटित हुई थी और जिनको अंजाम दिया था भगत सिंह, राजगुरु और चंद्रशेखर आजाद ने। और फिर इसके बाद चटगांव शस्त्रागार जो छापा मारा गया था ये अप्रैल 1930 में घटित हुई थी। इसलिए इसका सही आंसर हो जाएगा आंसर नंबर इसका बी हो जाएगा कि दो तीन एक इसका सही काल अनुक्रम है। और अब अपन चलते हैं question number next. Question number छियानवे है कि वर्ष 1940 के अगस्त प्रस्ताव के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा या से कथन सही है। यह पहला दिया है यह प्रस्ताव वायसराय लॉर्ड वेवेल के कार्यकाल के दौरान दिया गया था। दूसरा दिया है कि सरकार ने प्रस्ताव के एक भाग के रूप में अल्पसंख्यक राय को पूर्ण महत्व देने की अपनी इच्छा की पुनः पुष्टि की। और तीसरा दिया है कि इसके अंतर्गत सरकार ने स्वीकार किया कि नए संविधान का निर्माण मुख्य रूप से भारतीय द्वारा किया जाएगा। नीचे दिए गए कोड का प्रयोग कर सही उत्तर चुनिए। ए दिया है केवल तीन, बी दिया है केवल एक और दो, सी दिया है केवल दो और तीन, डी दिया है एक दो और तीन। तो इन्हें से आपको बताना है कि इसका कौन सा आंसर सही है। तो अब अपन देखें जो 1940 का अगस्त प्रस्ताव हुआ था तो उसके संदर्भ में अपन को बताना है। तो इसमें जो पहला दिया है कि यह प्रस्ताव वायसराय लॉर्ड वेवेल के कार्यकाल के दौरान दिया गया था, तो यह वाला बिल्कुल गलत हो जाएगा क्योंकि यह प्रस्ताव वायसराय लॉर्ड वेवेल ना होके वायसराय लॉर्ड लिनलिथगो थे, उनके कार्यकाल के दौरान दिया गया था। इसलिए जो पहला वाला है यह वाला बिल्कुल गलत हो जाएगा।
और इसमें जो दूसरा दिया है कि सरकार ने प्रस्ताव के एक भाग के रूप में अल्पसंख्यक राय को पूर्ण महत्व देने की अपनी इच्छा की पुनः पुष्टि की थी, तो यह वाला बिल्कुल सही हो जाएगा। और इसमें जो तीसरा दिया है कि इसके अंतर्गत सरकार ने स्वीकार किया कि नए संविधान का निर्माण मुख्य रूप से भारतीय द्वारा किया जाएगा, तो ये वाला बिल्कुल सही हो जाएगा। यानी कि इसका सही आंसर हो जाएगा आंसर नंबर इसका सी हो जाएगा कि केवल दो और तीन सही है। और अब अपन चलते हैं क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट है। क्वेश्चन नंबर संतानवे है कि दक्षिण अफ्रीका में गांधी जी के संघर्ष के संदर्भ में निम्नलिखित घटनाओं को सही काल अनुक्रम में व्यवस्थित कीजिए। पहला दिया है पंजीकरण प्रमाण पत्रों को सार्वजनिक रूप से जलाना, दूसरा दिया है कि निष्क्रिय प्रतिरोध संघ का गठन करना, और तीसरा दिया है कि सभी पूर्व गिरमिटिया भारतीयों पर व्यक्ति कर यानी कि पूल टैक्स लगाने के विरुद्ध प्रतिरोध। नीचे दिए गए कोड का प्रयोग कर सही उत्तर चुनिए। ए दिया है दो एक तीन, बी दिया है दो तीन एक, सी दिया है एक तीन दो, जबकि डी दिया है तीन एक दो। तो इन्हें से आपको बताना है कि इसका कौन सा आंसर सही है। और अब अपन देखें कि इनमें से कौन-कौन सी घटना कब घटित हुई थी। तो सबसे पहले जो घटित हुई थी वो हुई थी निष्क्रिय प्रतिरोध संघ का गठन। जैसे कि इसके नाम से ही स्पष्ट हो रहा कि निष्क्रिय यानी कि मना करना, और इन्होंने मना किस लिए किया था? इन्होंने जो दक्षिण अफ्रीका के जो कानून थे उसके सामने झुकने से मना किया था। और इन्होंने ये जो निष्क्रिय प्रतिरोध संघ का गठन किया था ये 11 सितंबर 1906 को गठित किया था। और फिर इसके बाद जो दूसरी घटना घटित हुई थी वो हुई थी पंजीकरण प्रमाण पत्रों को सार्वजनिक रूप से जलाना, क्योंकि उस समय जो पंजीकरण प्रमाण पत्र होते थे वो एक हाथ का पूरा उसमें छापा होता था जिसको अपने पास हमेशा रखे रहना पड़ता था। इसलिए गांधी जी ने इसका विरोध किया और फिर उन्होंने जो पंजीकरण प्रमाण पत्र थे उसी को उन्होंने जला दिया। और फिर इसके बाद तीसरी घटना जो घटित हुई थी वो हुई थी कि सभी पूर्व गिलमिटिया भारतीयों पर व्यक्ति कर यानी कि पूल टैक्स लगाने के विरुद्ध इन्होंने प्रतिरोध रखा था। और यह जो प्रतिरोध था ये तीन पाउंड था जो कि एक गरीब मजदूर के लिए बहुत ही अधिक था। और फिर गांधी जी ने जो पूल टैक्स था उसका विरोध किया था, यानी कि इसका सही आंसर हो जाएगा आंसर नंबर इसका ए हो जाएगा कि दो एक तीन इसका सही कालानुक्रम है। और अब अपन चलते हैं क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट है। क्वेश्चन नंबर अंठानवे है कि कभी-कभी सुर्खियों में रहने वाली सामंजस्य नामकरण प्रणाली यानी कि हार्मोनाइज्ड सिस्टम ऑफ नोमेनक्लेचर शब्दावली संदर्भित करती है? ए दिया है सीमा शुल्क के उद्देश्यों के लिए उत्पादों के वर्गीकरण हेतु अंतर्राष्ट्रीय नामकरण प्रणाली को। बी दिया है विश्व भर में इंटरनेट प्रोटोकॉल पतों यानी कि आईपी एड्रेसेस को मानकीकृत करने की प्रणाली को। सी दिया है कि कूटलेखन यानी कि इनक्रिप्शन के लिए प्रयुक्त सोडा से आधारित संख्यांकन प्रणाली को। और डी दिया है कि मापतौल की मानकीकृत प्रणाली को। तो इनमें से आपको बताना है कि इसका कौन सा आंसर सही है। तो अब अपन देखें कि इसमें शब्द आ रहा है नामकरण प्रणाली और इसमें भी शब्द आ रहा है नामकरण प्रणाली, यानी कि इसका सही आंसर हो जाएगा आंसर नंबर इसका ए हो जाएगा कि सीमा शुल्क उद्देश्यों के लिए उत्पादों के वर्गीकरण हेतु अंतर्राष्ट्रीय नामकरण प्रणाली को संदर्भित करता है। और इस प्रणाली के अंतर्गत अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर जो वस्तुएं हैं उसमें छह अंकों की कूट प्रणाली प्रारंभ की गई है, इसलिए इसका सही आंसर हो जाएगा आंसर नंबर इसका ए हो जाएगा। और अब अपन चलते हैं question number next. Question number निन्यानवे है कि निम्नलिखित घटनाओं पर विचार कीजिए। पहला दिया है पूर्ण स्वराज की घोषणा, दूसरा दिया है हिंदुस्तान सोशलिस्ट रिपब्लिकन एसोसिएशन की स्थापना, तीसरा दिया है कि स्वराज पार्टी का गठन। निम्नलिखित में से कौन सा उपयुक्त घटनाओं का सही काल अनुक्रम है? ए दिया है दो तीन एक, बी दिया है तीन दो एक, सी दिया है दो एक तीन, जबकि डी दिया है तीन एक दो। तो इन्हें से आपको बताना है कि इसका कौन सा आंसर सही है। अब अपन देखें कि कौन सी घटना कब घटित हुई थी। तो सबसे पहले स्वराज पार्टी का गठन हुआ था, ये एक जनवरी 1930 को हुआ था। और फिर इसके बाद हिंदुस्तान सोशलिस्ट रिपब्लिकन एसोसिएशन की स्थापना हुई थी। इसकी स्थापना अक्टूबर 1924 को हुई थी। और फिर इसके बाद पूर्ण स्वराज की घोषणा हुई थी दिसंबर उन्नीस सौ उनतीस को हुई थी। यानी कि इसका सही आंसर हो जाएगा आंसर नंबर इसका बी हो जाएगा कि तीन दो एक इसका सही कालानुक्रम है। और अब अपन चलते हैं question number next. Question number सौ है, इस वीडियो का लास्ट क्वेश्चन है कि ब्रिटिश भारत में प्रारंभ के बीसवीं शताब्दी में हुए सामाजिक आंदोलनों के संदर्भ में निम्नलिखित में से किसने डिसप्रेस्ड क्लासेस मिशन सोसाइटी की स्थापना की थी? ए दिया है बी आर अंबेडकर, बी दिया है श्री करमवीर शिंदे और सी दिया है एम सी राजा, जबकि डी दिया है महात्मा गांधी। तो इनमें से आपको बताना है कि इसका कौन सा आंसर सही है। तो अब अपन देखें जो डिसप्रेस्ड क्लासेस मिशन सोसाइटी की स्थापना हुई थी तो ये किसके द्वारा की गई थी? तो इसका सही आंसर तो हो जाएगा आंसर नंबर इसका बी हो जाएगा कि श्री करमवीर शिंदे, क्योंकि इन्होंने इसकी स्थापना सन 1906 में की थी और यह पहला कदम था जिसमें दलित वर्गों के लिए कोई बात कही गई थी, इसलिए इसका सही आंसर हो जाएगा आंसर नंबर इसका बी हो जाएगा। और फिर आगे जाकर बी आर अंबेडकर ने सन 1924 में डिप्रेस्ड क्लासेस वेलफेयर इंस्टीट्यूट के नाम से यानी कि बहिष्कृत हितकारिणी सभा की स्थापना की थी। और फिर तमिल के जो राजनेता थे वो ऐसे राजा थे जिन्होंने सन 1925 में नागपुर में all India depressed classes association की स्थापना की थी। और अपन को इसमें बताना था जो डिप्रेस्ड क्लासेस मिशन सोसाइटी है उसकी स्थापना किसने की थी, तो इसका सही आंसर हो जाएगा आंसर नंबर इसका बी हो जाएगा कि करमवीर शिंदे, क्योंकि इसे शब्द आ रहा सोसाइटी और दोस्तों सोसाइटी में जो रहेगा तो वो अच्छे कर्म करेगा यानी कि करमवीर शिंदे, और फिर आगे जाकर वो वीर बन जाएगा यानी कि करमवीर शिंदे आ जाएगा। दोस्तों यदि आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो इस वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और हमारे चैनल पर यदि आप नए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए ताकि आप भी हमारे परिवार के सदस्य बन सकें। और दोस्तों प्रेस बेल आइकन बटन को जरूर दबाएं ताकि आपको हर वीडियो के नोटिफिकेशन मिलते रहें। तो चलिए दोस्तों अब अपन मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, जब तक के लिए जय हिंद जय भारत। अपना ध्यान रखिए, घर पर रहिए और सुरक्षित रहिए।